नमस्कार प्रिय विद्यार्थियों, अभी इस वीडियो में हम गुणोत्तर श्रेणी के कुछ इंपॉर्टेंट सूत्र देखेंगे। सर्वप्रथम हम बात करते हैं गुणोत्तर श्रेणी क्या है। कोई जैसे हमें श्रेणी दे रखी है, उसके हम दो पदों का रेशियो लें, उसके दो पदों का हम रेशियो लें और वो समान आए तो इसका मीनिंग ये होगा कि वो गुणोत्तर श्रेणी। जैसे मैं आपको प्रूव करके दिखाऊं, रेशियो लेते हैं दूसरे पद और पहले पद का, कितना आया, आर ए से ए कैंसिल। रेशियो लेते हैं अपने तीसरे पद और दूसरे पद का, दो क्रमागत पदों का रेशियो लेना होता है। ओके, ए से ए कैंसिल, are है आर स्क्वायर, आर बचा ए आर क्यूब अपॉन इसका और इसका, ए आर स्क्वायर, ए से ए गया, आर क्यूब यानी R to the power three minus two यानी आर। देख लीजिए इन सब का रेशियो अपना समान आ रहा है। ये अपनी कौन सी श्रेणी है, गुणोत्तर श्रेणी है। अब इसमें हम एक तो फॉर्मूला लेते हैं एनवा पद ज्ञात करना, एक एन पदों का योग ज्ञात करना। तो यहाँ पर पहले मैं बता दूं, ए को हम प्रथम पद कहते हैं, आर को हम सार्व अंतर कहते हैं। तो मुझे एनवा पद ज्ञात करना है, इस श्रेणी का एनवा पद, एनवा पद यानी कोई भी हो सकता है, दसवां पद, ग्यारहवां पद, बारहवां पद, पंद्रहवां पद। तो उसके लिए मेरे पास फॉर्मूला क्या है, फॉर्मूला है अपना T N A R to the power A R to the power N minus one, यानी हम यहाँ पर एन की वैल्यू रखेंगे, आर की वैल्यू रखेंगे, ए की वैल्यू रखेंगे तो अपना इसका एनवा पद आ जाएगा। अब एन पदों का योग, इसे हम लिख सकते हैं, इसे हम लिखते हैं एस एन से। एस एन के हमारे पास दो फॉर्मूले हैं। एक तो जब आर लेस देन वन हो, आर एक से छोटा हो, तो अपना फॉर्मूला होगा S N A one minus R to the power N upon one minus R. दूसरा, आर वन से बड़ा हो, अपना सार्व अंतर वन से बहुत बड़ा हो या बड़ा हो, तो हमारा फॉर्मूला होगा R to the power N minus one upon R minus one. तो यहाँ पर अभी हमने इसके एन एन पदों का योग और एन पद का फॉर्मूला देखा। नेक्स्ट वीडियो में हम इसके question भी करेंगे। आपने इस वीडियो को देखा उसके लिए तहे दिल से धन्यवाद, आभार।